हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Smart 8 Plus phone में आप लोग font style को कैसे change कर सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Smart 8 Plus phone है और इस फ़ोन में जो है आपको टेक्स्ट स्टाइल को change करना है, मतलब आपके फ़ोन में यहाँ पर जितने भी टेक्स्ट लिखे हुए हैं गाइस, मतलब अपने पूरे फ़ोन में जितने भी टेक्स्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, तो इन टेक्स्ट का जो स्टाइल है, जैसे कि मेरे फ़ोन में देख सकते हैं एकदम सिंपल नॉर्मल वाला अल्फ़ाबेट्स जो है स्टाइल में यहाँ पर सेट है। तो अगर आपको इस स्टाइल को जो change करना है, थोड़ा यूनिक स्टाइल जो आपके फ़ोन में लगाना है, तो आपका जो फ़ोन है वो दिखने में थोड़ा सा यूनिक और स्टाइलिश देखने को मिलेगा। तो कैसे आप लोग अपने इस font style को change करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। font style को change करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इस पर्सनलाइजेशन का। तो इस पर्सनलाइजेशन के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा माई फ़ोन्स का। तो इस माई फ़ोन्स के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही यहाँ पर एक बी ब्यूटी का ऑप्शन मिलेगा, तो इस बी ब्यूटी पे आपको क्लिक करना है। बी ब्यूटी पे क्लिक करने के बाद अप्लाई का ऑप्शन होगा, अप्लाई पे क्लिक कर देंगे और ओके पे क्लिक कर देंगे। तो ऐसा करते ही आपका जो font style है वो change हो जाएगा। तो अभी मेरे फ़ोन में देख सकते हैं गाइस, मेरा जो टेक्स्ट स्टाइल है वो थोड़ा सा अलग सा दिखने को मिल रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Infinix Smart 8 Plus phone में आप लोग font style को change कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।